किचन कंपोस्टिंग या गार्डन कंपोस्टिंग कई तरीक़ों से की जाती है। जिस तरीके से आपको सूटेबल लगे उस तरीके से आप बना सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये मेरा कंपोस्ट बन के रेडी हो चुका है। कुछ मिट्टी की तरह दिखाई दे रहा है क्योंकि ये जो है गीला हुआ नहीं है, इसको एक दिन हो चुका है धूप में रखे हुए, इसलिए इस तरीके से मिट्टी की तरह दिखाई दे रहा है। एकदम हल्का सा है और भुरभुरा है। इसको मैंने भर कर रख लिया है। ये दूसरे दिन की क्लिप है। मैंने फर्स्ट दिन जो है थोड़ी सी ही क्लिपिंग ऐड की थी और जब मैंने इसको निकाला था compost bin से तो मैंने वीडियो ही नहीं बनाया। तो कंपोस्ट बनाने के लिए आप कई तरीके से कंपोस्ट बना सकते हैं। मैंने जो कंपोस्ट बनाया था वो मेरे गार्डन का जो वेस्ट था उससे कंपोस्टिंग की थी। आज के समय में जैसे कि सभी को पता है कि अभी फ्लावरिंग टाइम बहुत ही ज़्यादा है, तो विंटर फ्लावर जो है जैसे ही ख़राब होने लगते हैं हमको कंपोस्टिंग चालू कर देनी चाहिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने कंपोस्ट निकाले हुए काफ़ी टाइम हो गया था, उसके बाद मैं क्लिप ऐड की। तो मैंने इस तरीके से धूप में इसको रख दिया था compost bin से निकाल करके। और कंपोस्ट बनाने के लिए आपको किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, कंपोस्ट बहुत तरीके से बनाया जा सकता है। मैं बहुत ईजी तरीके से बनाती हूँ और मेरा कंपोस्ट जो है दो या तीन महीने में कभी भी जल्दी से बनकर रेडी नहीं होता है। मैं साल भर में दो बार कंपोस्ट बनाती हूँ और छः छः महीने पर उसको निकालती हूँ, मतलब कि दो बार साल में मैं कंपोस्टिंग करती हूँ। ये जो मेरा सिक्स मंथ में कवर हुआ था, सिक्स मंथ का ये कंपोस्ट रेडी है और एकदम से प्रॉपर ये पूरा कंपोस्ट मेरा जो है बन चुका है। इसके कुछ भी पार्टिकल आपको दिखाई नहीं देंगे। तो ये मैंने किस तरीके से बनाया था वो आपको मैं बताती हूँ। कंपोस्ट बनाने के लिए मैंने जो यूज किया था वो मेरे गार्डन का वेस्ट था, ना कि किचन का वेस्ट। किचन का वेस्ट का मैं कंपोस्ट जो बनाती हूँ वो मेरे ग्राउंड फ्लोर पे बनाती हूँ, उसमें से बहुत ज़्यादा लिक्विड निकलता है। तो ये मेरे गार्डन वेस्ट का मतलब कि हमारे जो फ्लावर होते हैं वो होते हैं, उनके उनसे बनाया हुआ कंपोस्ट है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, पहले मैंने जो गार्डन में अपने काम किया था कंपोस्ट बनाने के पहले वो आपको मैं दिखा रही हूँ। यहाँ पर जितने भी विंटर के गुलदाउदी थे उनको मैंने रिमूव कर दिया है, मतलब कि निकाल दिया है। जो मुझे कलर चाहिए थे उतने मैंने रख कर इनको सबको निकाल दिया है और कुछ कलर मैंने ऐड कर लिए, मतलब कि बचा लिए हैं। और ये जो है निकली हुई मिट्टी है जो हमारे पॉट में से निकली है, गमलों में से। तो इतने गमले मैंने खाली कर लिए हैं गुलदाउदी को निकाल कर। ये मिट्टी आपको देखने में कम लग रही होगी, लेकिन ये लगभग तीन बोरी, चालीस चालीस किलो की तीन बोरी मिट्टी थी जिनको मैंने ग्राउंड फ्लोर पर पहुंचा दिया क्योंकि टेरेस पर वेट ना हो। विंटर के टाइम में हम बहुत ज़्यादा प्लांट लगा लेते हैं जिनसे वेट हो जाता है और प्लांट की वजह से जो है हमारे टेरेस पे बहुत ज़्यादा वेट हो जाता है, तो मैंने उनको जो है नीचे रख दिया क्योंकि समर में इतने ज़्यादा फ्लावरिंग प्लांट नहीं होते हैं। तो ये जो प्लांट देख रहे हैं इनको मुझे सेव करना है, इनको मैंने हटा कर रखा हुआ है। तो इनकी अभी मैं प्रूनिंग करूँगी, प्रूनिंग कर कर कि इनमें जो है खाद डालकर गुड़ाई कर कर इनको मैं रख दूँगी। तो ये जो प्लांट देख रहे हैं ये भी मैंने थोड़े से सेव किए हैं, इनको मैंने रूट प्रून करके और ऊपर से प्रूनिंग करके और एक जो पॉट है उसमें रख लिया है। और ये सिंपल सी जो मिट्टी है इसी को जो है डालकर और जो थोड़ी सी गोबर की खाद डालकर इसको मिक्स कर करके मैं इनको सेव कर लूँगी। तो अगर आप भी करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप भी सेव कर सकते हैं पौधों को। जो हमारे गुलदाउदी के पौधे हैं अभी अगर इस तरीके से सेव करेंगे तो हो जाएंगे। ये है गोबर की खाद जो मैंने सिंपल वे में इस तरीके से डाल दी है और इनको सबको ऐसे रखकर ऊपर से मिट्टी से ढक दिया है। तो इनकी रूट्स जो है ढक चुकी हैं। और, और ये जो है पॉट है, इन अगर आपको पॉट में रखना है तो ये जो मार्कर है, मार्कर से आप मार्क करके कि कौन से कलर का कौन सा गुलदाउदी है, तो वाटर प्रूफ जो मार्कर आते हैं उनसे आप इसको लिख सकते हैं। और इस तरीके से यहाँ से कट करके नीचे से जो है ये जो शूट्स निकल रही हैं इनसे नए प्लांट बनेंगे और हम कटिंग से जून जुलाई में नए प्लांट रेडी कर सकते हैं। क्योंकि ये जो प्लांट फ्लावरिंग कर चुके हैं, अब ये ब्रांच इतनी अच्छी जो है ब्रांच नहीं निकालेंगे तो इनकी ज़रूरत नहीं है। इनको इस तरीके से कट कर देना है और कट करके हमको जो है इनमें भी गोबर की खाद डालकर तो और सेव करके रख लेना है। चाहे आप चाहें छाया में रख सकते हैं या आप चाहें तो धूप में भी रख सकते हैं। मैं जो करती हूँ वो आपके साथ में शेयर करूँगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने सब गुलदाउदी को हटा दिया है और ये जो है मेरी दूसरे दिन की क्लिप है। इसमें सब मैंने जो मेरी सीडलिंग ट्रे थी वो भी सब ख़राब हो गई थी, उनको भी हटा दिया है। तो ये सीडलिंग ट्रे जो है कंपोस्ट में यूज़ नहीं होंगी, लेकिन उसमें जो कोकोपीट था उसको मैंने इसमें झाड़ लिया है। मैंने जो कंपोस्ट बना दिखाया था बना हुआ, वो इसमें बना हुआ था इस ड्रम में। तो मैंने इसको निकाल के नीचे वाले टेरेस पे मतलब सेकंड फ्लोर पे रखा था। वो जो टेरेस था वो थर्ड फ्लोर पे था। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये कंपोस्ट बिन जो है इसमें बहुत अच्छे से नीचे होल है। होल को मैं जो कवर करूँगी वो है राइस हस्क से। पहले भी मैंने इसी तरीके से कवर किया था राइस हस्क से। उसके बाद में आप जो भी चाहें वो डाल सकते हैं। तो मैंने राइस हस्क डाला है। आपके पास में राइस हस्क ना हो तो आप जो है कुछ पेपर वगैरह, न्यूज़पेपर तो मैं अवॉइड करती हूँ क्योंकि उसका जो इंक होता है वो बहुत ही ज़्यादा केमिकल से भरा हुआ रहता है, तो उसको नहीं आप कोई सूखे पत्ते डाल सकते हैं। उसके बाद मैं दो दिन हो गया था इसको सुखाते सुखाते, तो उसके बाद में आप सुखा कर ही इसको यूज करें मतलब कंपोस्ट के लिए तो बेहतर है। और यहाँ पर कुछ मैंने डहलिया भी कट कर दिए थे, उनको भी हटा दिया था, तो वो भी मैंने यहाँ पर रख लिए। किचन का वेस्ट था वो भी यूज कर लिया था। तो इस बार जो है मैं मिक्स करके बना रही हूँ कंपोस्ट, किचन वेस्ट का और गार्डन वेस्ट का। और वो जो मैंने बताया था वो खाली गार्डन वेस्ट का था, सूखे हुए जो ड्राई लीव्स थे उनका था और ड्राई जो स्टिक थी उनका था। तो इस तरीके से मैंने इसको डाल लिया है। पहले मेरा गार्डन का वेस्ट, गुलदाउदी का वेस्ट डाला, उसके बाद मैं थोड़ा गीला हुआ जो जो हमारा किचन का वेस्ट होता है वो डाला, और उसके बाद मैं नीचे जो कोकोपीट वगैरह जो भी मिट्टी वगैरह थी उसको भी ऊपर से डाल दिया।
इस तरीके से आप भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें मिट्टी का बहुत ही कम यूज़ किया है। आप चाहें तो एक बार हमारा गार्डन का या किचन का वेस्ट एक भाग मिट्टी इस तरीके से भी डाल सकते हैं, लेकिन जो है मुझे एकदम हल्की सी जो कंपोस्ट चाहिए थी इसलिए मैंने इस तरीके से करा। और मेरी किचन कंपोस्ट जो है लगभग छः महीने लेती है बनने में, आराम से बनने देती हूँ, कोई जल्दी नहीं रहती। और ये है गोबर की खाद। गोबर की खाद से जो है डिकम्पोजिशन बहुत अच्छे से होता है और किचन कंपोस्ट जो है बहुत ही अच्छे से जल्दी रेडी हो जाती है और एकदम फाइन रेडी होती है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था। तो इस तरीके से आप भी कंपोस्ट बना सकते हैं। अभी इस टाइम पर जितने भी प्लांट लवर हैं वो गुलदाउदी ज़रूर लगाते हैं और गुलदाउदी से ही गार्डन को, विंटर गार्डन को तैयार करते हैं। तो गुलदाउदी से बहुत ज़्यादा जो है वेस्ट निकलता है, तो उस वेस्ट को फेंके नहीं, इस तरीके से आप भी किचन वेस्ट बना सकते हैं। हमारे गार्डन के जितने भी वेस्ट होते हैं उनको आप यूज कर सकते हैं। मोटी से मोटी टहनियों को भी आप जो है किचन वेस्ट में यूज़ कर सकते हैं। उनको छोटा छोटा टुकड़ा कर लें, उसके बाद में इसको आप ढककर रख सकते हैं। और जैसे जैसे ये नीचे की साइड जाएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नीचे तक हो जाएगा, वैसे वैसे आप ऊपर भी कवर कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसको कंपोस्ट को रेडी किया है, मतलब कि इसी तरीके से बनाया। ये जो मेरे जो गुलदाउदी के पॉट वगैरह हैं, इनको अभी जो है मैं साफ़ कर कर के रखूँगी, क्योंकि अभी जो है इनका कोई भी यूज़ नहीं है। तो अगर आपके पास भी बहुत ज़्यादा है तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। और ये जो है ग्रो बैग है, नौ इंच वाले ग्रो बैग, उनको मैंने साफ़ करके रख लिया है। और ये मेरे गुलदाउदी के जो मैंने आपको बताया था, मैंने मार्कर से मार्क करके रखे। तो इनमें मैंने कुछ जो है खाली ही पड़े थे, साइड साइड में सिनेरेरिया के पौधे लगा दिए हैं जो मैंने सीड से जर्मिनेट किए थे, और छः सात पौधे जो है मेरे रेडी हो गए थे। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करना बेल आइकन के साथ। Happy garden.